एमडीएमएस में प्रवेश लेने के लिए भारत सरकार द्वारा NEET PG की परीक्षा ली जाती है। इस वर्ष यह परीक्षा पहले जनवरी से आगे बढ़ाकर मई और फिर आखिरी 12 अगस्त को ली गई। करीब आठ महीने परीक्षा में देरी होने के बाद ऑल इंडिया काउंसलिंग सितंबर महीने में शुरू होने वाली थी। मात्र आरक्षण विषय की याचिकाओं की वजह से सुप्रीम कोर्ट ने प्रवेश प्रक्रिया पर 6 जनवरी तक रोक लगा दी। एमडीएमएस में तीन वर्षों के विद्यार्थी निवासी डॉक्टर बने सेवा देते हैं। तीसरे वर्ष परीक्षा देने के बाद डिग्री प्राप्त होती है। हर वर्ष तीसरे साल के डॉक्टर परीक्षा खत्म होते ही नए डॉक्टर NEET PG प्रवेश प्रक्रिया से मई या जुलाई तक आ जाते हैं। इस साल अगस्त में तीसरे वर्ष के विद्यार्थी तो परीक्षा दे के पास हो गए, लेकिन NEET PG की प्रक्रिया में रोक होने से नए डॉक्टर अब तक अस्पताल में नहीं आए हैं। करीबन 33 प्रतिशत कम निवासी डॉक्टर होने से सड़सठ प्रतिशत बचे हुए डॉक्टर्स पर इनका तनाव बढ़ रहा है तथा आरोग्य सेवा पर भी इसका असर हो रहा है। पहले एक वर्ष कोविड 19 में सेवा देने से शैक्षणिक नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। इसी के विरोध में nagpur मार्ड व पूरे देश में करीब चालीस हजार डॉक्टर की कमी पूरी करने वाले जल्द से जल्द प्रवेश प्रक्रिया पूरी करने के लिए आंदोलन शुरू किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने इसका संज्ञान लेके और विषय की गंभीरता को समझना जरूरी है। मार्ड nagpur के अध्यक्ष डॉक्टर सजल बंसल के साथ ही संपूर्ण भारत से डॉक्टर इस आंदोलन से जुड़े हैं।